Hello everyone, tarot with M Singh में मैं अपने सभी व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए जो रीडिंग लेकर आई हूँ ये नो कॉन्टैक्ट पे रीडिंग है। अगर आपके पार्टनर से आप सेपरेटेड है, आपकी बातचीत बंद है, आप जानना चाहते हैं कि क्या चल रहा है उनके लाइफ में, क्या वो आपकी तरफ कोई एक्शन लेना चाहते हैं, क्या सोच रहे हैं वो आपके बारे में, क्या है उनके मन में, क्या आपका रियूनियन होने का चांस है और अगर है तो कब तक, तो आज हम यही जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे मैंने तीन पाइल्स रखी हैं। ये है पाइल नंबर वन, ये केयरिंग कनेक्शन का कार्ड है, ब्यूटीफुल सा। ये है पाइल नंबर वन। ये है pile number two, a man holding a heart. आप अपनी आंखों को बंद करिए, अपने पार्टनर के बारे में एक बार सोचिए और उसके बाद आंख खोल के आपको जो भी पाइल अट्रैक्ट करे उसमें आपका आंसर होगा। ये है pile number three, women holding a coin. Okay, तो क्योंकि यहाँ पे तीन पाइल्स हैं तो आप चाहें तो एक से ज़्यादा पाइल भी देख सकते हैं। अगर आपको लगता है आपको दो पाइल्स अट्रैक्ट कर रही हैं तो आप दो पाइल्स देख सकते हैं या तीनों देख सकते हैं, डिपेंड्स ऑन यू कि आपकी रीडिंग आप किससे रेजोनेट कर पा रहे हैं। सो मैं pile number two and three को साइड में रखती हूँ और पाइल नंबर वन से रीडिंग शुरू करते हैं। फाइन, तो जिन्होंने भी ये केयरिंग कनेक्शन का कार्ड चूज़ किया है उनके लिए मैं रीडिंग शुरू कर रही हूँ। यहाँ पे गाइडेंस और आउटकम ऑफ योर रिलेशनशिप मैं लास्ट में लूँगी। ये है नेक्स्ट एक्शन, आपकी तरफ वो क्या ले सकते हैं और क्या टाइमिंग तक ले सकते हैं। यहाँ पे आपको लेकर क्या फील करते हैं, टैरो से हम देखेंगे उनकी करंट सिचुएशन। तो शुरू करते हैं। Wow, beautiful card, magician, king of pentacles, five of swords, eight of pentacles, the star, two of wands, queen of wands and page of pentacles. Okay, तो यहाँ पे जो साइन है वो है एरीज, लियो, सेजिटेरियस। देन हमारे पास है Aquarius, Libra, Gemini, Capricorn, Virgo, Taurus. यहाँ पे हमारे पास क्योंकि मजिशियन है तो कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो मैं ले रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे रीडिंग जो होती है आप लोग को लगता है कि साइन आएगा तो ही आपकी रीडिंग है, ऐसा नहीं होता है। रीडिंग्स जो होती हैं वो एनर्जी से होती हैं। आपको अगर आपकी पर्सन की एनर्जी इस रीडिंग में फील हो रही है तो ये रीडिंग आपके लिए है, ठीक है। सो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है या आपसे बात नहीं कर पा रहे हैं तो डेफिनेटली उनके लाइफ में चॉइसेस हैं। वो कन्फ्यूजन में थे, काफ़ी समय से कन्फ्यूजन में थे।
यहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकता है, हो सकता है आउट ऑफ सिटी या दूसरे कंट्री में या बहुत दूर आपसे रहते हों। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि उनके लाइफ में पहले चॉइसेस थे, डेफिनेटली वो कंफ्यूज थे कि उनको किसे चुनना है, लेकिन उन्होंने अब आपको चुन लिया है। डेफिनेटली ये बैंड उन्होंने पकड़ा हुआ है, आपकी तरफ वो एक्शन लेना चाहते हैं, पूरी तरह से रेडी हैं, आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आपको बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत याद कर रहे हैं आपको, भगवान से सरेंडर करके रखे हुए हैं। डेफिनेटली वो बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल होंगे ऐसा मुझे लग रहा है। काफ़ी ज़्यादा रिच हो सकते हैं, बहुत मेहनत से उन्होंने अपना मुकाम बनाया है। स्ट्रगलिंग लाइफ है उनकी, काफ़ी मेहनत उन्होंने किया है, लेकिन उनको सक्सेस मिली है। ठीक है, अपने लाइफ में काफ़ी वेल सेटल्ड होंगे। जिन्होंने भी पाइल नंबर वन चूज़ किया है, उनके में काफ़ी एबिलिटीज़ हैं, काफ़ी उनका विल पावर बहुत स्ट्रॉन्ग है। आपकी तरफ बढ़ना तो चाहते हैं, लेकिन उन्होंने जो पास्ट में जिस भी वजह से वो कन्फ्यूजन में थे, यहाँ पे उनकी फ़ाइट्स हो रही हैं। हो सकता है आपकी तरफ बढ़ने के पहले उनको कुछ लोगों से सामना करना हो, वो कुछ लोग उनके अपने भी हो सकते हैं, फैमिली हो सकती है, या फिर उनका काम हो सकता है। ठीक है, यहाँ पे हो सकता है कि काफ़ी स्ट्रगल किया उन्होंने लाइफ में आपको अपने लाइफ में आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाने के लिए, लेकिन अब वो सक्सेस पा चुके हैं। यहाँ पे फाइट्स का कार्ड आया है, डेफिनेटली फाइव ऑफ स्वॉर्ड। हो सकता है कम्युनिकेशन किसी से हो रही हो, थोड़ी रूड कम्युनिकेशन हो रही हो। यहाँ पे आपसे भी हो सकता है कि उन्होंने रूडली बात की हो, थोड़ी लड़ाई झगड़ा हुआ हो, लेकिन अब वो आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। डेफिनेटली अपने पावर में आना चाहते हैं, एक न्यू फ्रेश स्टार्ट आपके साथ करना चाहते हैं, आपको गिफ्ट दे सकते हैं, ठीक है, आपसे मिल सकते हैं, बातें कर सकते हैं। डेफिनेटली यहाँ पे वो पूरी तरह से अपने काम पे ध्यान दे रहे हैं इस समय एट प्रेजेंट, और साथ ही साथ आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आपको लेकर क्या सोचते हैं? फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट, एग्जैक्टली फाइनेंसेस को लेकर हो सकता है पहले बहुत परेशान रहे हों, लेकिन अब उन्होंने काफ़ी हद तक अपने फाइनेंसेस को इम्प्रूव कर लिया है। काफ़ी investment and all. Happy family, आपके साथ हैप्पी फैमिली चाहते हैं। आपको लेकर क्या फील करते हैं? डेफिनेटली आपके साथ ही उनकी लाइफ कंप्लीट होगी। आपको एक क्वीन की तरह देखते हैं, आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं। The garden and the gate, चाबी उन्हीं के पास है आपकी तरफ बढ़ने के लिए। वो चाहें तो आपकी तरफ तुरंत बढ़ सकते हैं, एक्शन ले सकते हैं, लेकिन इस समय वो थोड़े से इनडिसाइसिव हैं, कंफ्यूज्ड हैं, मन में सोच के रखे हैं कि आपकी तरफ बढ़ना है, कैसे बढ़ना है, क्या करना है, एक्शन भी लेना चाहते हैं। The garden and the gate का कार्ड है, डेफिनेटली आपके लाइफ में हैप्पीनेस का गेट खुलने वाला है, आपकी लाइफ कंप्लीट होने वाली है।
आपकी तरफ स्ट्रेंथ, एक्शन लेना चाहते हैं, हिम्मत जुटा रहे हैं। जिस भी रीज़न से उन्होंने पास्ट में आपको छोड़ा था या आपका ब्रेकअप सिचुएशन हुआ या no contact situation हुआ, डेफिनेटली उन्होंने मन में अब डिसाइड कर लिया है कि आपकी तरफ कैसे बढ़ना है, आपको कैसे मनाना है, गिफ्ट देना है या मिलना है। पास्ट में हो सकता है आप दोनों की लड़ाई हुई हो या फिर डेफिनेटली उनके लाइफ में जो दूसरा ऑप्शन था उससे उनकी लड़ाई हो रही है इस समय एट प्रेजेंट। ठीक है, यहाँ पे मैं देखती हूँ कि क्या वो आपकी तरफ आने वाले समय में कोई एक्शन ले सकते हैं। Pile number one, wisdom, wow, four of wands. Definitely आपकी तरफ वो एक्शन ले सकते हैं। हो सकता है आप दोनों के बीच में रिलीजियस फैक्टर हो, कास्ट इशू हो, आपके जो पार्टनर हैं वो काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेटिव हो सकते हैं, बहुत अच्छा बात करना, घुमा फिरा के आपको मना लेते होंगे। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि लीगली हो सकता है वो आपसे मैरिज करने की सोच रहे हैं या फिर कोई लीगल इशू हो सकता है उनकी लाइफ में जिससे बाहर निकल के वो आपकी तरफ आएंगे। आपको शादी का ऑफ़र देना चाहते हैं, आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, एक स्टेबल कमिटमेंट देना चाहते हैं। किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी बहुत स्टेबल होती है। डेफिनेटली वो आपको एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप ऑफ़र करना चाहते हैं, टाइम पास नहीं करना चाहते, आपको एक स्टेबल लाइफ देना चाहते हैं, आपके साथ फ्यूचर देखते हैं, बच्चे देखते हैं, फैमिली देखते हैं, हैप्पीनेस देखते हैं। आप उनके लाइफ में एक जगह, एक मुकाम रखते हो और वो आपको वो मुकाम देना चाहते हैं। आपके लिए pile number one, four number important है। ठीक है, आपके लिए फोर नंबर इंपॉर्टेंट है। Four hours, four days, four weeks या four months, four hour, four days, four weeks या फोर मंथ। देखती हूँ आपके रिलेशनशिप के लिए क्या गाइडेंस आया है। Integrity, you demonstrate the truth and honesty of your soul and manifest love with your every action. Definitely ये देखिए हमारे पास है, इस पाइल में जो भी लोग हैं जिन्होंने भी ये पाइल चूज़ की है, डेफिनेटली आप बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा सोचते हैं अपने पार्टनर के बारे में, दिन रात आंखें बंद करते ही आप उनके बारे में सोचने लग जाते हैं, वही चीज़ें मैनिफेस्ट हो रही हैं। आप अपने लव को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ठीक है, आपके बॉन्ड के लिए अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आपको करना है, ऐसा गाइडेंस है। Outcome of your relationship, wow, इस पाइल में मुझे लग रहा है ट्विन फ्लेम या सोलमेट एनर्जी है। यहाँ पे कई सारे सोलमेट या ट्विन फ्लेम्स हैं जो कि ये रीडिंग देख रहे हैं, जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है। आपका जो कनेक्शन है वो डिवाइनली गाइडेड कनेक्शन है। हिम्मत, स्ट्रेंथ का कार्ड हमारे पास यहाँ से भी आया, यहाँ से भी आया। आपको हिम्मत रखनी है। अगर आप no contact में हैं, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव बोलिए। आपको हिम्मत रखनी है, आपके पार्टनर भी हिम्मत रखे हैं, वो जानते हैं कि आप बहुत हिम्मती हैं। आपकी तरफ वो बढ़ेंगे डेफिनेटली। आपके साथ हो सकता है उनके लाइफ में कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे हों, उससे बाहर निकलेंगे और आपकी तरफ बढ़ेंगे बहुत जल्द। आपके रिलेशनशिप का आउटकम बहुत खूबसूरत है। The lovers with the strength.
एंजल गाइडेंस है you are ready wait. Definitely आप रेडी हो, थोड़ा सा इंतज़ार है क्योंकि यहाँ पे आपके जो पार्टनर हैं वो कोई डिसीजन लेने वाले हैं, थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना होगा, वेटिंग एनर्जी है, लेकिन आपके लाइफ में सब कुछ बहुत खूबसूरत होने वाला है। आप तैयार हैं, आपके पार्टनर भी तैयार हैं। थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्टेड एनर्जी है लेकिन वो आपकी तरफ बढ़ेंगे। अगर कोई कास्ट इशू है, रिलीजियस फैक्टर है, पेरेंट्स इशू है, कुछ भी है, क्योंकि इनके लाइफ में जो भी ऑप्शन है वो चूज़ कर चुके हैं कि उनको आपकी तरफ बढ़ना है। अब कैसे बढ़ना है उसमें थोड़ा समय लगेगा। आप दोनों का कनेक्शन बहुत ही खूबसूरत कनेक्शन है, पाइल नंबर वन, ठीक है। तो आप दोनों को अपने लाइफ में एक दूसरे की कद्र करनी है, रिस्पेक्ट करनी है, वैल्यू करनी है। कभी भी ज़ुबान से ऐसी कोई बात नहीं निकालनी है जिससे आप दोनों एक दूसरे को हर्ट करें। केयर करिए एक दूसरे की, आप दोनों तैयार हैं, मैनिफेस्ट करिए। थोड़ा सा समय लगेगा लेकिन आपके पार्टनर ज़रूर आपकी लाइफ में आएंगे। सो, ये थी आपकी reading pile number one. Hope आपसे ये रीडिंग रेजोनेट करे, आपको इससे गाइडेंस मिले। Thank you so much. Hello everyone, जिन्होंने भी पाइल नंबर टू ये खूबसूरत सा कार्ड चूज़ किया था, मैन होल्डिंग अ हार्ट, अब मैं उनके लिए रीडिंग शुरू करने जा रही हूँ। अगर आप no contact सिचुएशन में हैं, आपकी बातचीत बंद है, तो हम देखेंगे कि आगे क्या हो सकता है। ये आपके रिलेशनशिप के लिए, आपके रिलेशनशिप के बॉन्ड के लिए कार्ड है। ये एंजल आंसर्स हैं, आपके रिलेशनशिप में आगे क्या हो सकता है, आपके रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या होगा, साथ ही साथ नेक्स्ट एक्शन आपके तरफ आपके पार्टनर क्या ले सकते हैं। इससे हम देखेंगे आपके लिए वो क्या फील करते हैं और सबसे पहले हम देखेंगे उनकी करंट सिचुएशन क्या है। Queen of swords, nine of pentacles, the sun, six of pentacles, two of pentacles and king of cups. Okay, तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ थर्ड पार्टी है आपके लाइफ में, जिसकी वजह से आपके पार्टनर आपसे दूर गए हैं, आपको उन्होंने छोड़ दिया है या बातचीत बंद कर दी है, सेपरेट हुए हैं। यहाँ पे जो थर्ड पार्टी है डेफिनेटली यहाँ पे हमारे पास आया है king of cups with queen of swords. यहाँ पे जो भी थर्ड पार्टी है बहुत रूड है, बहुत कंट्रोलिंग है, बहुत ही ज़्यादा एक तरह से होता है ना मैनिपुलेट करने वाली, अपना चलाने वाली। इनके आगे इनकी चलती नहीं है, इनकी बोलती बंद हो जाती है। अब ये इनकी मॉम भी हो सकती हैं, ये इनकी बड़ी सिस्टर भी हो सकती हैं। ये वो पर्सन है जिसको ये एडमायर करते हैं, जिनकी बातें ये सुनते हैं, चाहे मजबूरी में चाहे दिल से। ये इनके लाइफ में कोई और पर्सन भी हो सकता है जो कि बहुत ज़्यादा क्लियर कट कम्युनिकेशन करना, रूल करना, इस तरह का नेचर हो सकता है। ये थर्ड पार्टी इनके लाइफ में जो भी पर्सन है, चाहे फैमिली है चाहे कोई और पर्सन है, इसके साथ डेफिनेटली मैं देख पा रही हूँ कि इनके साथ होने की वजह से आप दोनों की बातचीत बंद है, लेकिन यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि वो इस समय सिंगल एनर्जी में है। इससे मैं ये समझ सकती हूँ कि आपके जो पार्टनर के लाइफ में ये पर्सन है, हो सकता है इनकी मॉम हो या पेरेंट्स हो, क्योंकि अगर वो मैरिड भी हैं, अगर वो किसी और के साथ भी इंगेज्ड हैं या शादी नहीं हुई है, सिर्फ उनके लाइफ में कोई आया है, तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि ये उनके साथ अटैच्ड नहीं है, क्योंकि ये पूरी तरह से अपने ऊपर फोकस्ड है, अपने ऊपर ध्यान दे रहे हैं, अपने काम पे ध्यान दे रहे हैं। डेफिनेटली अपने दिल में काफ़ी कुछ भर के बैठे हैं, एक्सप्रेस करना चाहते हैं आपसे, ठीक है। किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है, काफ़ी क्रिएटिव सोचते हैं, आपके बारे में सोचते हैं, अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग्स आपको एक्सप्रेस करना चाहते हैं। जो जगल कर रहे थे अपने लाइफ में बैलेंस लाना चाहते हैं, ठीक है। कन्फ्यूजन जो था वो इनका ख़त्म हो रहा है, इनको पता है कि अब इनको क्या करना है और किसकी तरफ एक्शन लेना है, ठीक है। अगर ये मैरिड थे, इनके बच्चे थे, इस रीडिंग में मुझे एक एनर्जी फील हो रही है तो मैंने बताया। कुछ लोगों की लाइफ में हो सकता है उनके पार्टनर ऑलरेडी मैरिड हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, उनके बच्चे भी हो सकते हैं। हो सकता है कि वो इस एनर्जी से बाहर निकल रहे हैं, वो सिंगल एनर्जी में आ रहे हैं। उन्होंने डिसाइड कर लिया है कि उनको अपने लाइफ में किसे चुनना है और बैलेंस कैसे लाना है, ठीक है। बहुत जल्द हो सकता है वो आपकी तरफ एक्सप्रेस करें। मैं बाकी कार्ड्स देख के बाकी रीडिंग बताऊंगी। हॉस्टिलिटी, डेफिनेटली एक्शन लेना चाहते हैं, आपकी तरफ स्टेप लेना चाहते हैं, आपके बारे में सोच रहे हैं। ये जो किंग ऑफ कप्स की एनर्जी आई है डेफिनेटली आपके लिए आई है, इससे प्रूफ हो गया क्योंकि वो आपकी तरफ स्टेप लेना चाहते हैं, स्टैंड लेना चाहते हैं, ठीक है, आपके लिए। फर्स्ट चक्रा आर्केंजल माइकल, हो सकता है कि अपने काम पे बहुत फोकस्ड हों, अपने पैसे बनाने में लगे हैं, अपने आप को स्टेबल कर रहे हैं ताकि आपको एक स्टेबल लाइफ दे सकें। The sun, again the sun, इस पाइल में दो बार द सन का कार्ड आया है। डेफिनेटली आपके रिलेशनशिप में प्रॉस्पेरिटी, हैप्पीनेस आने वाली है। अगर बातचीत बंद थी तो वो आपकी तरफ एक्शन लेंगे। बहुत खूब, वाह, एक्शन का कार्ड भी आया हुआ है। आपकी तरफ डेफिनेटली एक्शन लेने वाले हैं। पाइल नंबर टू, जिन्होंने भी मैन होल्डिंग अ हार्ट का कार्ड चूज़ किया है, आपके पार्टनर बहुत जल्दी आपकी तरफ एक्शन लेने वाले हैं डेफिनेटली। देखती हूँ नेक्स्ट एक्शन से आपके लिए क्या कार्ड आया है। Awareness, partnership and alliances, moving on. यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर हो सकता है दूर हों या लॉन्ग डिस्टेंस में हों, काफ़ी समय से आप दोनों एक दूसरे को जानते होंगे, पार्टनरशिप रही होगी, या तो स्कूल से, कॉलेज से या ऑफिस से, कहीं ना कहीं से आप लोग मिले हुए हैं, जानते हैं एक दूसरे को। नहीं भी जानते थे, अगर आप ऐसे कोई फ्रेंड्स में नहीं थे, तो डेफिनेटली यहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है। आपको लेकर बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं। ये कार्ड बता रहा है आपसे काफ़ी कुछ कहना चाहते हैं और जो भी चीज़ें वो आपके बारे में सोच रहे हैं वो मैनिफेस्ट हो रही हैं। डेफिनेटली वो आपको बहुत मिस कर रहे हैं। इस सिचुएशन से बाहर निकलना चाहते हैं, ये जो जगल कर रहे हैं इस सिचुएशन से बाहर निकलना चाहते हैं, अपने लाइफ में बैलेंस लाना चाहते हैं। इस पाइल के लिए नंबर थ्री इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपके लिए थ्री नंबर इंपॉर्टेंट है। Pile number two, three hours, three days, three weeks या three months. Okay, three hours, three days, three weeks या थ्री मंथ्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखती हूँ कि आपके रिलेशनशिप के लिए क्या गाइडेंस है और आउटकम क्या है। Vision, no matter what you see the bigger picture of a loving just universe. कुछ भी हुआ हो पास्ट में, आपसे दूर गए हों, आपको छोड़ के किसी और के साथ चले गए हों, हो सकता है किसी और के साथ अपनी लाइफ स्टार्ट कर दिए हों, या फिर अगर सिंगल भी हैं, अगर पेरेंट्स की वजह से आप दोनों में no contact situation है, बातचीत नहीं हो रही है, किसी भी तरह का फैक्टर है, पेरेंट नहीं मान रहे हैं या कोई इशू है, रिलीजियस फैक्टर है, यहाँ पे भी बात आई है कि आपको यूनिवर्स पे ट्रस्ट होना चाहिए, अपना विजन क्लियर रखिए, यूनिवर्स पे ट्रस्ट करिए और बिग पिक्चर देखिए। डेफिनेटली आपके लाइफ में कुछ बड़ा होने वाला है। Gratitude, you fully appreciate the invaluable lessons that life lovingly presents to you. आपको लाइफ ने, यूनिवर्स ने, भगवान ने जो भी लेसन्स दिए हैं आपको उनको ग्रैटिट्यूड करना है, उनको थैंक यू कहना है। जो भी आपके लाइफ में हो रहा है सब उनकी वजह से हो रहा है, अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है। अगर अच्छा हुआ है तो आप ग्रैटिट्यूड शो करिए, बुरा हो रहा है तो आप सरेंडर करिए ताकि वो आपकी लाइफ में सब कुछ ठीक कर दें। आउटकम ऑफ योर रिलेशनशिप, बहुत खूबसूरत, द एम्प्रेस विद जस्टिस। यहाँ पे मैं कह सकती हूँ कि अगर आपके लाइफ में कोई ऐसी पर्सन थी, चाहे वो उनके पेरेंट्स हों, मॉम हो या फिर उनके लाइफ में कोई और पर्सन हो, डेफिनेटली यहाँ जस्टिस होने वाला है। आपको जस्टिस मिलने वाला है आपके लाइफ में। अगर आप उनकी वाइफ हैं, आप सेपरेटेड हैं, या आप उनकी गर्लफ्रेंड हैं, आप सेपरेटेड हैं, या आप उनके बॉयफ्रेंड हैं, आप सेपरेटेड हैं, आपको जस्टिस मिलेगा। डेफिनेटली आपकी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी आएगी। देखते हैं एंजल्स आपको क्या गाइडेंस देती हैं। फॉरगिवनेस, आपको उन्हें माफ़ करना है। हो सकता है कि काफ़ी रूड टॉक हुई हो, ठीक है, आपने उनको क्लियरली मना कर दिया हो कि मुझसे बात मत करो, या उन्होंने आपको कह दिया हो। जिसने भी गलती की है उसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत है, या फिर आपको उन्हें माफ़ करने की ज़रूरत है। भूल जो भी पास्ट में हुई है उसे भूल जाइए, माफ़ कर दीजिए। If you believe Within the next few weeks. Definitely three weeks आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे three weeks, three hours, three days या थ्री मंथ्स, यहाँ पे वीक्स का कार्ड आया है। डेफिनेटली आप वीक्स में लीजिए, थ्री वीक्स आप पकड़ लीजिए। थ्री नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पाइल नंबर टू। अगर आपके सिचुएशन से ये रीडिंग रेजोनेट की होगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ मैं और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं जिनको भी नीड हो उनको रिप्लाई भी करूँ। और साथ ही मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much, bye bye. Hello pile number three, जिन्होंने भी ये खूबसूरत सा कार्ड चूज़ किया था, pile number three, woman holding a coin. अब मैं उनके लिए रीडिंग करने जा रही हूँ। देखती हूँ कि अगर आप no contact सिचुएशन में हैं, अगर आप सेपरेटेड हैं, बातचीत बंद है, तो क्या चल रहा है आपके पार्टनर की लाइफ में। ये है आप दोनों के रिलेशनशिप, आपके बॉन्ड के लिए गाइडेंस। एंजल आंसर, एंजल्स आपको क्या कहना चाहती हैं, आपके रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या होगा, आउटकम, नेक्स्ट एक्शन वो क्या ले सकते हैं आपकी तरफ, आपको लेकर क्या फील करते हैं और अभी उनकी क्या सिचुएशन है। Wow, ace of wands, nine of cups, two of pentacles, sorry two of swords, the chariot, three of swords, ace of swords. Okay, यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर की साइन एरीज, लियो, सेजिटेरियस हो सकती है, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो हो सकती है, एक्वेरियस, लिब्रा, जेमिनाई हो सकती है। मैं साइंस को नहीं लेती हूँ, लेकिन यहाँ पे बॉटम से आपके कार्ड से है कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस। यहाँ पे मैं साइंस को नहीं लेती हूँ, एनर्जीज़ को लेती हूँ। आप एनर्जी के हिसाब से रीडिंग देखा करिए। कई लोग मुझे बोलते हैं कि मैम आप साइंस बता दिया करिए, इसलिए मैं बता देती हूँ, ठीक है। सो, यहाँ पे जो मैं देख पा रही हूँ, जिन्होंने भी पाइल नंबर थ्री चूज़ किया है, उनके पार्टनर की करंट सिचुएशन क्या है। हर्ट है, डेफिनेटली आपको उन्होंने धोखा दिया था, आपको चीट किया था, या फिर आपने उनको धोखा दिया था, आपने उनको चीट किया था। किसी ने किसी को यहाँ पे हर्ट किया है बहुत ज़्यादा। यहाँ पे वो डुअल सिचुएशन में थे, डेफिनेटली थर्ड पार्टी सिचुएशन थी। हो सकता है आप दोनों का ब्रेकअप हुआ हो, बातचीत बंद हो गई हो, उन्होंने बिल्कुल क्लियर कह दिया हो कि मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं नहीं आ सकता, या फिर आपने कह दिया हो। डेफिनेटली वो कंफ्यूज थे बहुत ज़्यादा किसी सिचुएशन को लेकर कि वो आपको चुने या किसी और चीज़ को चुने। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि अब वो क्लियर हो चुके हैं। अगर आप दोनों का इस वजह से झगड़ा हुआ था कि थर्ड पार्टी है, शक हुआ, या कोई और उनके लाइफ में पेरेंट्स हैं जो इंटरफेयर कर रहे हैं, यहाँ पे वो आपसे क्लियर कम्युनिकेशन करना चाहते हैं। बहुत जल्द मुझे लगता है आपको वो कॉल या मैसेज करेंगे।
उनकी करंट सिचुएशन है, आपको वो विश फुलफिलमेंट मानते हैं, आप उनकी विश हो, वो आपको खो के खुश नहीं हैं, डेफिनेटली हर्ट हैं बहुत ज़्यादा, न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा रोमांटिक फीलिंग्स है, बहुत पैशनेट हैं आपको लेकर। चैरियट का कार्ड आया है, हो सकता है काफ़ी रिच हों, काफ़ी वेल्दी हों, काफ़ी लग्जरी गाड़ियाँ या इन सब चीज़ों का, गैजेट्स का शौक़ हो, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, पॉजिटिवली आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, बिल्कुल तैयार हैं, न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, बहुत ही ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं, आपके लिए विश मांग रहे हैं, डेफिनेटली आप उनकी विश हो, बहुत प्यार करते हैं आपसे। किसी बात को लेकर अगर आप दोनों में झगड़ा हुआ है, फाइट हुई है किसी कन्फ्यूजन की वजह से, तो यहाँ पे वो हर्ट हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन साथ ही साथ आपके साथ न्यू स्टार्ट करना चाहते हैं। आपको लेकर क्या सोच रहे हैं? Contract, fifth chakra, archangel Gabriel, anxiety, all tied up, victory. Okay, यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि जो आपके पार्टनर हैं, ज़रूर आप दोनों में बहुत कुछ थ्रोट चक्रा से रिलेटेड डेफिनेटली आप लोगों की बात हुई है ऐसी जिसके बाद ब्रेकअप हुआ है या बिल्कुल no contact situation है। बात आप लोगों में से किसी ने किसी को बहुत ज़्यादा रूडली बात किया है। थ्रोट चक्रा का कार्ड डेफिनेटली आया, हो सकता है आपने उनसे कोई ऐसी बात कह दी हो जिसकी वजह से वो बहुत हर्ट हैं। एक तरह से ऑल टाइड अप, बहुत ज़्यादा टेंस्ड हैं, टेंशन लिए हुए हैं, फंसे हुए हैं किसी सिचुएशन में जहाँ से वो निकलना चाहते हैं। आपके साथ हो सकता है लीगली कुछ एक्शन लेना चाह रहे हों या आप दोनों का लीगली कोई एक्शन चल रहा है ऑलरेडी, लेकिन यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि अगर आप बहुत परेशान हैं, वो आपको लेकर सोच रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपकी तरफ वो एक्शन लेना चाहते हैं, सक्सेस देखते हैं। डेफिनेटली यहाँ पे वो आपकी तरफ सक्सेस देखते हैं, अभी कहीं फंसे हुए हैं, ठीक है, या फिर आप शायद बहुत ज़्यादा ट्रैप्ड हो किसी सिचुएशन में। लीगली वो कुछ एक्शन लेना चाहते हैं, या तो आपसे कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं, या हो सकता है कि आप अगर उनके पेरेंट्स ना मान रहे हों, आप बहुत टेंशन ले रहे थे जिस वजह से आपने उनसे कह दिया कि यार मैं तुम कुछ नहीं कर रहे हो मेरे लिए, मेरे लिए स्टेप नहीं ले रही हो या ले रहे हो, इस वजह से अगर आपकी कोई बातचीत हुई है या झगड़ा हुआ है तो वो मन में जानते हैं कि आपके साथ उनको विक्ट्री मिलेगी, उनको सक्सेस मिलेगी। यहाँ डेफिनेटली थर्ड पार्टी मुझे पेरेंट्स लग रहे हैं, या फिर कोई शक या कोई लड़ाई हुई है जिसकी वजह से हार्ट ब्रेक हुआ है, ठीक है। देखती हूँ नेक्स्ट एक्शन आपकी तरफ क्या वो ले सकते हैं। डिवाइन टाइमिंग, डेस्टिनी, आप दोनों एक दूसरे के साथ मुझे लग रहा है कि सोलमेट या जर्नी में हो, इसीलिए डेस्टिनी का कार्ड आया है, क्योंकि सोल से अगर आप कनेक्टेड हो तो डेस्टिनी घुमा फिरा के ले आती है। फर्टिलिटी का कार्ड है, हो सकता है मॉम ना मान रही हो रिलेशनशिप के लिए, आपको बहुत एडमायर करते हैं वो, आपके रिस्पेक्ट करते हैं। Clear communication, again same ace of swords, clear communication करना चाहते हैं आपसे।
इस पाइल के लिए वन नंबर इंपॉर्टेंट है, मैं बता दूँ। पाइल नंबर थ्री आपके लिए वन नंबर इंपॉर्टेंट है, one hour, one day, one week या वन मंथ। हारमोनी, मैंने पहले ही कह दिया आप दोनों सोलमेट कनेक्शन में हो या फिर ट्विन फ्लेम हो सकते हो। सोलमेट अगर आप हो या ट्विन फ्लेम हो, आप सोल से कनेक्टेड हो, आपसे सेपरेट वो रह ही नहीं सकते। बहुत म्यूचुअल लव है आप दोनों का। बैलेंस नंबर इलेवन, बैलेंस रखिए, वो भी बैलेंस रखे हुए हैं। सैक्रिफाइस हो सकता है आपकी तरफ बढ़ने के लिए उनको किसी अपने को छोड़ना हो, फैमिली को छोड़नी हो या फिर सैक्रिफाइस करना हो किसी तरह का, लेकिन वो करेंगे क्योंकि वो अपनी पावर में आ रहे हैं। अथॉरिटी का कार्ड है, न्यू बिगिनिंग, आपके साथ वो न्यू बिगिनिंग करेंगे, डेफिनेटली वो अपने पावर में आ रहे हैं। डिवाइन टाइमिंग पे आपका रियूनियन निश्चित है, निश्चित है। Pile number three, beautiful action, clear communication करना चाहते हैं। आपके रिलेशनशिप का आउटकम क्या है? The star with the magician, manifest कर रहे हैं आप, law of attraction यूज़ कर रहे हैं, टेलीपैथी यूज़ कर रहे हैं। डेफिनेटली कोई तो ऐसा है जो कर रहा है, जिसका असर हो रहा है उनके ऊपर। विश मांग रहे हैं अगर आप, तो वो विश पूरी होगी। यहाँ पे द स्टार का कार्ड आया है विद नाइन ऑफ कप्स, आपकी विश डेफिनेटली पूरी होगी। आपके रिलेशनशिप के लिए क्या गाइडेंस है? Present, you live in the moment and are able to bring forth the energy of love in your current circumstances. Present में रहिए, पुरानी बातों को ज़्यादा मत उखाड़िए, प्रेजेंट में रहिए। Peacefulness, you recognise that balance, kindness and love bring calmness to your soul. Peaceful life जी जिए, उनको भी शांत रखिए, काम रखिए और अपनी सोल को शांत रखिए, ठीक है। Angels, wow, recovery with perfect timing. अगर यहाँ रिकवरी का कार्ड आया है तो इससे रिलेटेड आया है। अगर आप लोगों का रिलेशनशिप काफ़ी हद तक ख़राब हुआ है, हर्ट हैं आप दोनों, तो आपका रिलेशनशिप रिकवरी फेज़ में है, इम्प्रूव होगा। और परफेक्ट टाइमिंग, यहाँ से हमारे पास आया डेस्टिनी, परफेक्ट टाइमिंग पे आपका रिलेशनशिप डेफिनेटली डेफिनेटली जुड़ेगा, रियूनियन निश्चित है, ठीक है। सो ये है पाइल नंबर थ्री की रीडिंग। अगर आपसे ये रीडिंग रेजोनेट की हो, आपके सिचुएशन से रेजोनेट की हो, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे channel tarot with M Singh को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much, bye bye.